So hi guys, this is watching Educative vk। तो यार आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं wbjee के बारे में। जैसा कि आपको पता है wbjee का आपने एग्जाम दिया है। वीडियो आपको मैं बताने वाला हूँ इसके रिगार्डिंग कि अब आपको, आपको आगे किस चीज़ के लिए प्रिपेयर रखना है, क्या-क्या preparation करना है अभी, और क्या-क्या आपको सोचना है, कॉल लेना है, क्या आपको डिसाइड करना है जो कि आपको एक अच्छा कॉलेज दे, ठीक है। क्योंकि अभी jee mains का भी आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो मेरा बात ये है कि मैं आप आज मैं आप सबको बताने वाला हूँ कि अगर आपका मार्क्स किसी एक रेंज में वराई करता है तो आपको क्या अभी करना चाहिए, साथ ही साथ आपको अभी क्या डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करके रखने बहुत ज़रूरी है, अभी टाइम है आपके पास। और jee mains के लिए प्रिपेयर करना है, किसके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, सब कुछ मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को अच्छा से देखना, जो भी पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर देना कि आपको ऐसा ही अपडेट्स टाइम टू टाइम में मिलता ही रहे। वीडियो मैं बहुत दिन से नहीं बनाया था यार, बहुत दिन हो गया, क्योंकि ऑलरेडी मैंने वीडियो सारे टॉपिक्स के ऊपर मेरे चैनल पे है wbjee से रिगार्डिंग। तो आपको मैं झूठ मूठ का बताने वाला नहीं कि ये होने वाला है वो होने वाला है। बहुत सारे वीडियोस पोस्टपोन्ड के बने इस बीच, बट मैंने एक ही वीडियो में बता दिया था आप सबको कि भैया पोस्टपोन्ड होगा नहीं, वो जो होना था एक बार हो चुका है। तो इसलिए झूठ मूठ का वीडियो बना के कोई फ़ायदा था नहीं, इसलिए मैंने नहीं बनाया। आप सबको इसलिए कोई प्रॉब्लम ना हो, आप सब स्टडी में फोकस करो। सर एक और इम्पॉर्टेंट बात मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि हर साल यार मुझे, मैंने बोलता हूँ कि आप इंस्टाग्राम में मुझे डीएम करो, मैं आप सबका डाउट क्लियर करूँगा, बट होता क्या कि बहुत ज़्यादा डीएम्स रहता है और मुझसे हो नहीं पाता इतना सारा को जवाब देना, और आप सबका भी डाउट रह जाता है, तो अच्छा नहीं बात है। तो इसलिए मैं ट्राई करूँगा इस बार आप सबको कि जैसे कि अभी आपका डाउट शुरू होगा, कुछ कुछ डाउट्स, तो अभी मैं एक दो जूम में मीटिंग रख दूंगा सेशन टाइप का, और उसके बाद हम लोग जब काउंसलिंग जब आएंगे, जब आपका रिजल्ट आ जाएगा wbjee का ऑफिशियल, उसके बाद हम लोग रखेंगे। तो इससे क्या होगा कि आप जो भी जितने बच्चे सब ज्वाइन करेंगे उसमें, तो कोशिश करेंगे कि वन टू टू मिनट्स में हर एक का बात सुन लें और सबको रिप्लाई भी कर दें, जिससे कि आप सबका क्वेरीज भी क्लियर हो जाए उसी समय में, ठीक है। तो वो उस सब के लिए आपको इस मेरा जो टेलीग्राम लिंक है वो ज्वाइन कर लेना, साथ ही साथ इंस्टाग्राम में फॉलो भी कर लेना। दो काम आपको करना है यार, मैं इतना एफर्ट दे रहा हूँ तो आप भी कुछ कर दो यार, ठीक है ना। तो प्रॉब्लम की बात नहीं है, काउंसलिंग आराम से करेंगे, टेंशन की बात नहीं है। और सारा मटेरियल्स ऑलरेडी अवेलेबल है मेरे चैनल पे, देख लेना। और मार्क्स वर्सेस रैंक अगर आपको जानना है तो बहुत ही सटीक वीडियो मैं आपको इस साल का 22 का मिल रहा होगा और पीछे का भी होगा, आप सबको देख सकते हो और कंपेयर भी कर सकते हो। मैंने हर साल वीडियो बनाया है मार्क्स वर्सेस रैंक का, आप सबको देख सकते हो। और करंट वाला देखोगे तो ज़्यादा मैच करेगा, क्योंकि ये पिछले साल का डिटेल्स को लेकर मैंने बताता हूँ, अपना मन से कुछ देता नहीं हूँ यार। तो यही बताना था आप सबको। तो आज के वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि अगर आपका मार्क्स मैंने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, अगर आपका मार्क्स 75 प्लस है, जनरल कैटेगरी के लिए बोल रहा हूँ मैं, 75 प्लस है, और ओबीसी के लिए भी आप सेम ही मानो, जनरल एंड ओबीसी का आप 5 मार्क्स का अंतर रख सकते हो, 75 जनरल तो 74 ओबीसी।
और एससी के लिए आपका 65 प्लस है या 60 प्लस है, मान सकते हो। तो ये फर्स्ट कैटेगरी में अप्लाई करते हो। इसके बाद आपका अगर जनरल के लिए 45 प्लस मार्क्स है, ओबीसी के लिए 40 प्लस है, एससी के लिए अगर आपका 35 प्लस है या 30 प्लस है, तो ये आपका सेकंड कैटेगरी है। तो ये जो ऊपर वाला रेंज है, यहाँ पे आपको बेस्ट कॉलेजेस मिलने के चांसेस हैं। गवर्नमेंट कॉलेजेस आपको मिलेगा, जनरल कैटेगरी से भी मिलेगा और एससी वालों को तो मिलेगा ही सब, ठीक है, जनरल कैटेगरी के लिए भी मिलेगा। और इसमें क्या है कि आपका रैंक अच्छा आएगा, आपका मतलब टेन के इस सब के अंदर रहेगा, सेवन थाउजेंड एट थाउजेंड के अंदर रहेगा रैंक आपका। तो जिसका रैंक यार सिंगल मीन्स थाउजेंड मीन्स टेन थाउजेंड के अंदर रैंक है, जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं हम, तो और वो मतलब फाइव थाउजेंड के अंदर है तो बहुत अच्छा है, लेकिन टेन थाउजेंड के अंदर भी है तो भी अच्छा है, आपको अच्छा कॉलेजेस मिल जाएगा। अगर बाई चांस गवर्नमेंट नहीं भी मिलता है सी एस वगैरह, तो प्राइवेट आपका अच्छा top five top ten private में, टॉप फाइव प्राइवेट में मिल जाएगा, जो कि आपको अच्छा प्लेसमेंट दिला सकता है। बट प्रॉब्लम उनके लिए है जो सेकंड स्लैब में आते हैं, उनको अभी तैयारी करनी चाहिए, jee mains के लिए बहुत फोकस करना चाहिए, क्योंकि उनका मार्क्स अगर अच्छा नहीं आया है तो इसमें क्या है कि उनको ब्रांच मिलेगा तो उनको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा कॉलेज से। देखो यार दो चीज़ें हैं, अगर आपको ब्रांच चाहिए, मुझे C S I T E C E चाहिए, यही ब्रांच चाहिए, तो आपको कॉमन्स कॉलेज से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, एवरेज कॉलेज में जाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ब्रांच कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हो कि मुझे फूड टेक भी चलेगा, मुझे मेटलर्जी भी चलेंगे, तो आप एक अच्छा कॉलेज में जा सकते हो। बस यही प्रॉब्लम है। तो आपको खुद से कॉल लेना पड़ेगा। मैं यही बोल रहा हूँ कि क्या आप कंफर्टेबल हो कि आप दूसरे ब्रांच में भी रह के आप सीएस वगैरह का तैयारी करके अच्छा प्लेसमेंट ले सकते हो। अगर हो तो आप कंफर्टेबल हो मेटलर्जी लेने के लिए भी और केमिकल और फूड टेक और एनीथिंग। लेकिन अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो कि मुझे इतना टेंशन नहीं झेला जाएगा, मैं तो बस सी एस ही पढ़ सकता हूँ और एक ही सब्जेक्ट पढ़ सकता हूँ जो मुझे करना है, तो आपको कॉलेज से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। ऐसे अभी यार कोई उतना फ़र्क नहीं पड़ता, ऑफलाइन कैंपसिंग भी बहुत सारे अच्छे चलते रहे हैं, मीन्स ऑनलाइन तो मतलब ऑन कैंपस तो होता ही है, ऑफ कैंपस भी बहुत अच्छा से चल रहा है, तो ज़्यादा मैटर नहीं करता। तो ये सब आपको देखना पड़ेगा। बट एक और अच्छा बात ये है कि अगर आपको अच्छा कॉलेज मिलता है ना, तो ये एक अच्छा एक्सपोजर देगा आपको लाइफ में। मतलब बहुत एक अच्छा कॉलेज बहुत कुछ मैटर करता है, सिर्फ ब्रांच ही नहीं। मेरा आपको ये रहेगा कि एक अच्छा कॉलेज और अच्छा ब्रांच आपको कब चूज़ करना है, इसके बारे में एक डिटेल वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि एक बहुत बड़ा टॉपिक है। तो आप खुद डिसाइड कर पाओगे कि मुझे किस तरह का प्रेफरेंस देना चाहिए, कि कॉलेज हिसाब से या ब्रांच के हिसाब से। चलो इसके बाद बात कर लेते हैं आपको क्या अभी तैयार रखना है। आपको दो डॉक्यूमेंट्स तैयार रखने हैं, या डोमिसाइल और अपना टी एफ डब्ल्यू अगर आप हो। साथ ही साथ अगर कास्ट सर्टिफिकेट है तो वो एकदम सही से रखना, क्योंकि बाद में प्रॉब्लम होगा, तो ये ध्यान रखना। ये बनवा लो, अगर नहीं है भर चुके तो बनवा लो। और जिसका भी क्वेरी रहता है भैया मैंने गलती से भर दिया है बट है नहीं डॉक्यूमेंट, तो वो आपका डॉक्यूमेंट कैंसिल हो जाएगा काउंसलिंग में, वो जनरल में शिफ्ट हो जाओगे, उसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो ये सब कुछ टिप्स था जो मैंने आपको बताना चाहता था। इसके आगे आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेगा यार काउंसलिंग से रिलेटेड, और सब कुछ मैं बताऊंगा, टेंशन की बात नहीं है, टेंशन की बात नहीं है। तो मिलते हैं अगले वीडियो तक, ध्यान रखना, ख्याल रखना, बाय।